Good morning, good morning everyone. आज हम लोग फिर से अपना computer क्लास ही रिज्यूम करेंगे। कल जब हम लोग टाइप्स ऑफ computers लर्न कर रहे थे तो उसमें सिर्फ डेस्कटॉप को ही लर्न किया था। आज हम लोग remaining types of computers learn करेंगे और इस चैप्टर को कंप्लीट करेंगे। फिर हम लोग एक्सरसाइजेस करेंगे फॉर प्रैक्टिस पर्पसेस। ओके, चलो एक क्विक रिवीजन लेते हैं कि कल हम लोगों ने क्या लर्न किया था। कल हम लोगों ने सबसे पहले ये कुछ वर्ड मीनिंग्स लर्न किए थे जो हमारी क्लास के लिए नेसेसरी थे, लाइक डेस्क, डेस्क मीन्स मेज, लैप, गोद, एनीथिंग कुछ भी, कमांड आदेश, permission, order, necessary very important बहुत ज़रूरी, टॉप एंड बॉटम। फिर हम लोग डेस्क एंड टॉप ये दो वर्ड को मिला के क्या एक वर्ड बनाए थे हम लोगों ने, डेस्कटॉप, डेस्कटॉप, और इसे हम लोगों ने लर्न किया था। मीन्स एक ऐसा computer सिस्टम जिसे हम डेस्क के टॉप पे रखते हैं, यानी कि किसी टेबल के ऊपर रखते हैं, is called desktop. फिर हम लोगों ने लर्न किया था प्रिंसिपल ऑफ computer, कि आखिर में computer किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। हम लोगों ने एक सिमली भी बनाई थी कि एक ग्राइंडर मशीन होता है, यहाँ पे मैंगोज़, मिल्क एंड शुगर्स होते हैं, ये इनपुट्स होते हैं। फिर ये इनपुट्स ग्राइंडर मशीन में जाते हैं, ग्राइंडर मशीन में प्रोसेसिंग होती है और ये प्रोसेसिंग करके हमें एक आउटपुट देता है। क्या देता है? Mango shake. Okay, similar pattern में computer कैसे ऑपरेट करता है, तो computer के लिए भी इनपुट डिवाइस होती हैं, computer में प्रोसेसिंग डिवाइस होती हैं और computer में आउटपुट डिवाइस होते हैं। It means कि computer का भी प्रिंसिपल क्या होता है, input, processing and output. Computer किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? Input, processing and output. Okay, बोलिए आप लोग किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है computer? Input, processing and output principle पे। ओके, हम लोगों ने ये भी एक दो बातें और भी लर्न की थी कि computer कोई भी काम खुद से नहीं करता है, computer वही काम कर सकता है जिसके लिए हम उसे क्या देते हैं, कमांड देते हैं, जिसके लिए हम उसे ऑर्डर देते हैं। तो जैसा कमांड हम लोग देंगे, जैसा इनपुट हम लोग देंगे, उसी को प्रोसेस करके computer क्या जनरेट करता है, आउटपुट जनरेट करता है। ओके, सो हम लोगों ने ये लाइंस लर्न की थी कि it is necessary to give commands. Computer को हमेशा कमांड्स और इंस्ट्रक्शंस देने की क्या पड़ती है, ज़रूरत पड़ती है। It is very necessary, it is necessary, ये बहुत ज़रूरी है। To get any work done by the computer. Computer से कोई भी काम लेने के लिए हमें computer को कमांड देने की ज़रूरत पड़ती है। ओके, फिर हम लोगों ने लर्न किया था टाइप्स ऑफ computer. हम लोगों ने पढ़ा था कि कितने टाइप्स के कंप्यूटर्स होते हैं।
किन किन बेसिस पे हम लोग computer को डिफरेंट टाइप्स में रखते हैं। इनफैक्ट हम लोगों ने ये पढ़ा था कि किन किन बेसिस पे कंप्यूटर्स को हम लोग डिफरेंट टाइप्स में रखते हैं। किन किन बेसिस पे रखते हैं? उनके फीचर्स के बेसिस पे और उनके साइजेस के बेसिस पे। कुछ कंप्यूटर्स बड़े होते हैं, कुछ कंप्यूटर्स छोटे होते हैं। कुछ कंप्यूटर्स की जो फीचर्स हैं, फीचर्स मतलब प्रॉपर्टीज़, विशेषताएँ, तो कुछ computer की विशेषताएँ अलग होती हैं, कुछ computer की विशेषताएँ अलग होती हैं। फिर हम लोगों ने लर्न किया था डेस्कटॉप के बारे में। डेस्कटॉप, डेस्कटॉप वर्ड कैसे बना है, कैसे बना ये डेस्कटॉप वर्ड, हम लोगों ने सीखा था कि डेस्क एंड टॉप, इन दो वर्ड्स को मिला के क्या बना है, डेस्कटॉप। डेस्क मीन्स मेज एंड टॉप मीन्स ऊपर की ओर रखना। तो किसी भी मेज़ के ऊपर जो भी सिस्टम रखा जाता है वो सिस्टम क्या कहलाता है, डेस्कटॉप कहलाता है। ओके, फिर हम लोगों ने लर्न किया था कि डेस्कटॉप का एक दूसरा नाम पीसी भी है। PC, PC is for personal computer, P for personal, C for computer. So desktop का दूसरा नाम क्या है, पीसी है। ये थोड़ा सा साइज में बड़ा होता है, इसे हम लोग एक जगह से दूसरे जगह पे नहीं ले जा सकते। इसे हम लोग कहाँ पे रखते हैं, टेबल के ऊपर रखते हैं, डेस्क के ऊपर रखते हैं। दैट इज़ वाई इसका नाम क्या पड़ा है, डेस्कटॉप पड़ा है। Okay, so that was all about desktop and the principle of computer, कि हमारा computer जो है किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है। ये चीज़ें अभी तक हम लोगों ने लर्न कर लिया है। नेक्स्ट हम लोग computer के टाइप्स में सेकेंड पार्ट लर्न करते हैं, लैपटॉप। सो ये वर्ड भी तो बहुत आसान है। जैसे डेस्कटॉप कैसे बनता है, डेस्क एंड टॉप से बनता है, वैसे लैपटॉप कैसे बनता है, लैपटॉप बना है लैप एंड टॉप से। लैप मीन्स क्या होती है, गोद, एंड टॉप मीन्स ऊपर। यानी कि एक ऐसा computer सिस्टम जिसे हम अपनी गोद के ऊपर रख सकते हैं, जैसे हम अपनी गोद में रख सकते हैं, वो क्या कहलाता है, लैपटॉप कहलाता है। एक ऐसा computer सिस्टम जिसे हम अपन कहाँ रख सकते हैं, गोद में रख सकते हैं, जिसे हम अपनी गोद में रख सकते हैं, वो क्या कहलाता है, लैपटॉप। तो जो सेकंड टाइप है, फर्स्ट टाइप क्या पढ़ा था हम लोगों ने, desktop, and second type laptop. अब पढ़ते हैं कि लैपटॉप क्या होता है। देखो ये जो लैपटॉप है ना, इसी में सब कुछ है, इतनी दूर में ही सब कुछ है। और डेस्कटॉप को एक बार देख लेते हैं। ये देखिए, ये डेस्कटॉप है, यहाँ पे ये स्क्रीन होता है एंड then keyboards होते हैं, माउस होता है और एक सीपीयू होता है। तो डेस्कटॉप में कितने पार्ट्स होते हैं, एटलीस्ट फोर पार्ट्स। मॉनिटर जो स्क्रीन होता है जिस पे हमें दिखता है, कीबोर्ड जिससे हम लोग इनपुट देते हैं, माउस ये भी इनपुट डिवाइस है, और सीपीयू प्रोसेसिंग यूनिट जो होता है ये सीपीयू। तो ऐसी चार चीज़ें होती हैं। तो ये साइज़ में बहुत बड़ा हो जाता है। और computer लैपटॉप में क्या होता है, लैपटॉप में एक सिंगल चीज़ होती है ऐसे। आ ये फ्लैप है, आप इसको बंद करेंगे ना तो एकदम बंद हो जाएगा और एकदम बुक की तरह से दिखने लगता है।
इसमें ये वाला हिस्सा मॉनिटर होता है। ये देखिए यहाँ पे ये जो मैं बॉक्स बना रहा हूँ, ये क्या होता है, यहाँ पे माउस होता है। आप लोग स्कूल आएंगे तो मैं आप लोगों को दिखाऊंगा, लैपटॉप भी, डेस्कटॉप भी, स्मार्टफोन्स भी, टैबलेट्स भी एंड एवरीथिंग। ये माउस होता है। और ये जो ब्लैक पार्ट है, अब जिसे मैं सर्कल कर रहा हूँ, दिख रहा है जिसे मैं सर्कल कर रहा हूँ, यहाँ पे क्या होता है, कीबोर्ड होता है। ओके, और जो इसका सीपीयू होता है ना, ये इसी में अंदर की ओर छिपा हुआ होता है। यानी कि चारों चीज़ों से तो बनेगा ही बनेगा। हर एक computer के लिए वो चार चीज़ें तो चाहिए। क्या क्या चाहिए? उसके लिए माउस भी चाहिए होगा, उसके लिए कीबोर्ड भी चाहिए होगा, उसके लिए मॉनिटर भी चाहिए होगा और उसके लिए सीपीयू भी चाहिए होगा। मोस्ट इम्पॉर्टेंटली, अगर माउस नहीं भी होता है तो काम हो जाएगा, कीबोर्ड से ही काम हो जाएगा। लेकिन कम से कम कीबोर्ड, मॉनिटर और सीपीयू, ये तीन चीज़ें तो चाहिए ही चाहिए हर computer में, चाहे वो कितना भी छोटा क्यों ना हो। लेकिन फिर भी ये देखने में डेस्कटॉप से छोटा लग रहा है ना। लैपटॉप क्या होता है, लैपटॉप जो है वो डेस्कटॉप से क्या होता है, छोटा होता है। सो, चलो अब इसके बारे में लर्न करते हैं, पढ़ते हैं और कुछ सीखते हैं about laptop. Okay, get started. हम लोगों को इसी के साथ साथ क्या लर्न करना था, हमें पढ़ना भी आना चाहिए, हम कैसे रीडिंग लगाते हैं ये भी आना चाहिए। तो चलो अभी इसे हम रीड आउट करेंगे, रीडिंग करेंगे, रीडिंग प्रैक्टिसेस करते हैं। A laptop is smaller than a desktop. A laptop means एक लैपटॉप जो है वो स्मॉलर, छोटा होता है, देन किससे छोटा होता है, डेस्कटॉप, डेस्कटॉप से छोटा होता है। So a laptop is smaller than a desktop computer. Desktop computer से छोटा क्या होता है, लैपटॉप होता है। It is so small, it is so small, ये इतना छोटा होता है दैट कि we can keep it on our lap and work, कि हम इसे कहाँ रख सकते हैं, कीप मतलब रखना, ऑन our lap, हम अब इसे अपनी गोद में रख सकते हैं, एंड वर्क और काम कर सकते हैं। यानी कि ये इतना छोटा होता है और इतना हल्का होता है, ऑलमोस्ट टू के जी के आसपास आता है, वन पॉइंट फाइव के जी से लेके टू के जी के आसपास आता है। घर में वो जो, अ, आपके यहाँ मग होता होगा ना पानी पीने के लिए, उस मग में जितना पानी का वेट आएगा ये भी, आ, उसी से थोड़ा सा हैवी होता है या उसी के बराबर होता है। चलिए, सो ये इतना छोटा होता है और इतना हल्का होता है कि हम इसे कहाँ पे रख सकते हैं, अपनी गोद में रख सकते हैं और काम कर सकते हैं। जबकि आप डेस्कटॉप को अपनी लैप में नहीं रख सकते। अगर डेस्कटॉप को भी अपने लैप में रख सकते तब तो उसका नाम भी लैपटॉप ही हो जाता ना, क्योंकि डेस्कटॉप तो नाम इसलिए पड़ा है क्योंकि उसको हम लोग डेस्क के ऊपर रखते हैं। ओके, चलो, it is also known as notebook computer. जैसे डेस्कटॉप को हम लोग दूसरा नाम क्या देते थे, पीसी, पर्सनल computer, वैसे ही लैपटॉप का दूसरा नाम क्या है, this one, मैं उसे सर्कल करता हूँ, दिस वन नोटबुक Computer. इसका क्या नाम है? दूसरा नाम है नोटबुक Computer, यानी कि हम लोगों को लर्न करना होगा यहाँ पे। डेस्कटॉप का दूसरा नाम होता है पर्सनल Computer, और लैपटॉप का सेकंड नेम जो दूसरा नाम होता है, जो निक नेम होता है, वो क्या होता है? Notebook computer. What? Notebook computer. Okay, so desktop, sorry, laptop का दूसरा नाम क्या होता है? Notebook computer. One can carry it easily, हम इसे बहुत आसानी से कैरी कर सकते हैं। कैरी करना मतलब एक दूस-, जगह से दूसरी जगह पे ले जाना। ओके, सो ये वर्ड भी हम लोग लर्न करेंगे। कैरी करना मतलब एक जगह से दूसरे जगह पे ले जाना। जैसे आप लोग स्कूल आते वक्त अपना स्कूल बैग कैरी करते हैं, अपने लंच बॉक्स कैरी करते हैं, अपना वाटर बॉटल कैरी करते हैं। ओके, स्कूल से जब आप लोग वापस जा रहे होते हैं घर पे, तो भी आप लोग क्या करते हैं? अपना बैग लेके जाते हैं, अपना लंच बॉक्स कैरी करते हैं, अपना वाटर बॉटल भी कैरी करते हैं। कभी-कभी आप लोग अपना वाटर बॉटल भूल भी जाते हैं स्कूल पे, तो नेक्स्ट डे आप लोग नया वाटर बॉटल कैरी करके लाते हैं। तो one can carry it easily, एक आदमी जो है इसे एक जगह से दूसरी जगह आप बहुत आसानी से लेके जा सकता है। And it works on battery, और ये कैसे फंक्शन करता है? बैटरी से फंक्शन करता है। कैसे फंक्शन करता है? बैटरी से। तो लैपटॉप में बैटरी भी लगी होती है, इसके अंदर ही बैटरी भी लगी होती है और इसी बैटरी पे ये फंक्शन करता है। ओके, चलो नेक्स्ट, नेक्स्ट है टैबलेट पीसी। ये थोड़ा मोबाइल से बड़ा होता है और लैपटॉप से छोटा होता है। देखो ये लैपटॉप से छोटा है ना, ये इतना ही बड़ा है, इसमें कीबोर्ड्स नहीं होते हैं, इसमें हम लोग टच स्क्रीन से काम करते हैं, टच से काम करते हैं। ओके, चलो इसके बारे में भी हम लोग रीडिंग कर लगाते हैं और फिर पढ़ेंगे। हम लोग पहले दो वर्ड्स, अ, लर्न कर लेते हैं जिसकी इसमें ज़रूरत पड़ेगी। मोबाइल, मोबाइल मीन्स क्या होता है? गतिशील। जैसे आप मोबाइल का नाम भी मोबाइल इसीलिए है क्योंकि हम उसे एक जगह से दूसरे जगह पे लेके जा सकते हैं। वरना पहले क्या होता था, लैंडलाइंस होते थे, फिर वो एक ही जगह टेबल पे घर में रखा रहता था, आप उसको कहीं लेके नहीं जा सकते। जब फ़ोन आता था तो आपको दौड़ के उसी कमरे में आना पड़ता था, उसी टेबल के पास आना पड़ता था, फिर आप फ़ोन उठाते थे और बात करते थे, फिर वहीं पे रख देते थे उसको। वो वायर से कनेक्टेड होता था। लेकिन मोबाइल में तो वायर से कोई कनेक्शन नहीं होता है, आप उसे अपने पॉकेट में रख के कहीं भी जा सकते हैं, मार्केट चले जाते हैं, घर आ जाते हैं, अपने रिलेटिव के यहाँ भी चले जाते हैं, और वो कहीं भी आपके पॉकेट में जा सकता है, आपके साथ रह सकता है। इसीलिए उसका नाम क्या पड़ा है? मोबाइल। मोबाइल का मतलब होता है गतिशील, जो एक जगह से दूसरी जगह बहुत आसानी से जा सकता है, उसे हम लोग क्या बोलते हैं? मोबाइल। या जो भी चीज़ हिलती डुलती है ना, उसे मोबाइल बोलते हैं। जैसे घर को हम लोग कभी भी मोबाइल नहीं बोल सकते, क्योंकि घर तो कभी भी एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं जाता ना, वो तो एक जगह जहाँ बन गया बस वहीं रहता है, वो तो हिला नहीं सकते, तो घर मोबाइल नहीं होता है। लेकिन ऐसी सारी चीज़ें जिसको आप एक जगह से दूसरी जगह लेके जा सकते हैं, आप उसे मोबाइल बोल सकते हैं। फिर से देख लो, आपका जो टिफ़िन बॉक्स है वो भी मोबाइल है, आप उसे कहीं पे भी लेके जा सकते हैं।
आप उसे बैग में रख के स्कूल लेके जा सकते हैं, वो आपके साथ ही रह सकता है हमेशा से। आप उसको लेके कहीं मार्केट भी जा सकते हैं, आप उसको लेके खेलने जा सकते हैं, तो वो भी क्या होता है, मोबाइल होता है। यानी कि मोबाइल हम लोग उन चीज़ों को बोलते हैं जो चीज़ें एक जगह से दूसरे जगह पे लेके जाई जा सकती हैं। चलो अब मुझे बताओ, क्या ट्रीज़ मोबाइल होते हैं? ट्रीज़, ट्रीज़ मोबाइल होते हैं क्या? नहीं, ट्रीज़ मोबाइल नहीं होते, क्योंकि ट्रीज़ जहाँ पे एक बार हो गई वहीं पे रहती हैं। अब तो उनको एक जगह से दूसरे जगह पे ले जाने के लिए काटना पड़ेगा आपको, बिना काटे तो नहीं जा सकते, है ना। और काटने पे भी तो वो मर जाते हैं ना, तो वो लोग मोबाइल नहीं कहला कहलाते। आप ट्रीज़ को मोबाइल नहीं कह सकते, आप हाउस को मोबाइल नहीं कह सकते, ओके। आप कार को मोबाइल कह सकते हैं क्या? हाँ, कह तो सकते हैं कार को मोबाइल, क्योंकि वो एक जगह से दूसरी जगह चला जाता है। लेकिन फिर भी मोबाइल का मतलब ये होता है कि बहुत आसानी से चला जाए। कार के लिए तो बहुत ज़्यादा स्पेस चाहिए होता है, आप उसको ड्राइव करके लेके जाते हैं, ओके। सो मोबाइल का मतलब होता है एक जगह से दूसरी जगह बहुत आसानी से जो हम लोग पॉकेट वॉकेट में रख के लेके जा सकते हैं, ओके। और अलाउ, अलाउ करना का मतलब होता है, ये हम लोगों ने वर्ड बहुत बार लर्न कर लिया है, लेकिन आज इसको एकदम कंफर्म कर लेते हैं। अलाउ का मतलब होता है परमिशन करना, परमिशन देना, टू गिव परमिशन, अनुमति देना, ठीक है, आज्ञा देना, अलाउ करना। चलो अब हम लोग रीड आउट करते हैं। थर्ड है ये ना, फर्स्ट हम लोग के हम लोगों ने क्या टाइप्स ऑफ computer में लर्न किया, desktop, D for desktop, and then second was L for laptop, और ये क्या है, T, T for tablet PC, tablet PC, ये थर्ड टाइप्स है अपना। तो a tablet PC is a notebook और a slate shaped mobile computer. Mobile computer क्यों बोल रहा है इसको? क्योंकि इसको आप लोग एक जगह से दूसरी जगह आसानी से मोबाइल की तरह लेके जा सकते हैं। एकदम मोबाइल के जैसा ही होता है, लेकिन मोबाइल से थोड़ा सा बड़ा होता है। तो टैबलेट पीसी में और मोबाइल में कुछ विशेष डिफरेंस नहीं होता है, कोई खास फीचर्स का डिफरेंस नहीं होता है, कोई खास अंतर नहीं होता है, दोनों ही एक जैसे होते हैं। बस टैबलेट पीसी थोड़ा सा बड़ा होता है, मतलब मोबाइल से भी बड़ा होता है, ओके, बड़े वाले मोबाइल से भी बड़ा होता है टैबलेट पीसी। सो यही बात तो यहाँ पे भी बोल रहा है कि ये क्या होता है, मोबाइल शेप का होता है, मोबाइल के जैसा ही एकदम से दिखता है। इट हैज़ टच स्क्रीन, जैसे मोबाइल में टच स्क्रीन होते हैं वैसे ही इसमें भी टच स्क्रीन होता है। दैट अलाउ, अलाउ मतलब जो परमिशन देता है यूज़र, यूज़र मतलब प्रयोग करने वाले को, to operate it without a keyboard. जैसा कि मैंने आप लोगों को बताया कि इसमें कीबोर्ड नहीं होता है, तो ये इसमें क्या होता है, किससे हम लोग काम करते हैं, जिसमें कीबोर्ड नहीं होता है उसमें हम लोग टच स्क्रीन से काम करते हैं। यानी कि हमने टैबलेट पीसी के बारे में क्या सीखना है, हमें टैबलेट पीसी के बारे में ये लर्न करना है कि ये एकदम से मोबाइल के जैसा होता है। It is shaped as mobile computer, first thing. Second thing, इसमें जो स्क्रीन होता है टच स्क्रीन होता है और वही कीबोर्ड की जगह पे यूज़ किया जाता है। हम लोग इसमें इनपुट कैसे देते हैं, कीबोर्ड से नहीं देते हैं, कैसे देते हैं, टच स्क्रीन से देते हैं। Okay, second thing. Third thing कि it is smaller than a laptop. ये लैपटॉप से भी छोटा होता है। तो सबसे बड़ा होता है डेस्कटॉप, फिर होता है लैपटॉप, और लैपटॉप से भी छोटा क्या होता है? टैबलेट पीसी। ठीक है, थर्ड हम लोगों ने लर्न कर लिया। Next come to the fourth part, that is your smartphone. Phones भी दो टाइप्स के होते थे। एक तो ये वाला फ़ोन है, ये जो फ़ोन दिखा रहा है वो कैसा है? स्मार्टफोन। जिस भी फ़ोन में हम लोग टच से वर्क करते हैं ना, टच से वर्क करते हैं, मल्टीमीडियाज हम लोग ऑपरेट कर सकते हैं, तो उसे हम लोग क्या बोलते हैं? स्मार्टफोन्स बोलते हैं। पहले जो फ़ोन्स आते थे वो कैसे होते थे? मैं एक छोटा सा डायग्राम बनाऊँ, देखो यहाँ पे ऐसा होता था, ऐसे होते थे मोबाइल्स, और इसमें बहुत छोटा सा स्क्रीन होता था, सिर्फ इतनी ही दूर स्क्रीन होता था, ऐसे इतनी दूर। मैं कलर चेंज कर दूँ, ब्लू कर देता हूँ। ये देखिए, ये जो ब्लू कलर है, बस इतनी दूर स्क्रीन होता था। और उसके बाद यहाँ पे क्या होते थे? नंबर्स होते थे, zero one two three four five six seven eight nine, star, hash key and space key. फिर यहाँ पे एक ग्रीन बटन बना होता था फ़ोन का, जिससे आप लोग फ़ोन पिक करते हैं। फिर एक रेड बटन बना होता था फ़ोन का, ऐसे वाले बटन्स बने होते थे, सी शेप्ड। ओके, इस टाइप के मोबाइल्स होते थे। तो इसमें आप कीज़ प्रेस करते थे। अगर किसी को नंबर डायल करना है नाइन एट सेवन थ्री, तो यहाँ पे पहले नाइन की को प्रेस करेगा, फिर एट की को, फिर सेवन की को, फिर थर्ड की को, और फिर वो नंबर्स डायल होते थे। इसमें क्या होता है, इसमें कोई भी कीज़ नहीं होती है, ये तो पूरा इतना बड़ा स्क्रीन ही केवल होता है। अब मैं इसे कलर को रेड कर देता हूँ फिर से। इसमें क्या होता है, इसमें इतना बड़ा तो सिर्फ और सिर्फ स्क्रीन ही होता है, इतनी बड़ी स्क्रीन होती है। इसमें फ़ोटोज़ भी अच्छे दिखते हैं। अब ये स्मार्टफोन्स हैं, स्मार्टफोन्स हैं, ओके। इसमें कीबोर्ड्स नहीं होते, आप इसमें किससे ऑपरेट करते हैं? टच से ऑपरेट करते हैं। तो जो अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा है टैबलेट पीसी, टैबलेट पीसी और स्मार्टफोन्स, ये दोनों एक ही जैसे होते हैं एकदम से। लेकिन होता क्या है कि टैबलेट पीसी थोड़ा सा बड़ा होता है और स्मार्टफोन्स थोड़े से छोटे होते हैं, ओके। चलो थोड़े बहुत फीचर्स का भी डिफरेंस होता है। चलो अब पढ़ते हैं, इसको रीड आउट करते हैं कि this is a mobile phone. ये क्या होता है? स्मार्टफोन्स क्या होते हैं? मोबाइल फ़ोन्स होते हैं। With the features of touch screen computer. और इनमें क्या फीचर्स होते हैं? टच स्क्रीन computer का फीचर्स होता है। मतलब हम लोग स्क्रीन को टच करके, टच मतलब छूना और स्क्रीन मतलब ये जो भी आपको मॉनिटर दिख रहा है दैट इज़ कॉल्ड स्क्रीन. तो मॉनिटर को या फिर स्क्रीन को हम लोग टच करके इसमें इनपुट करते हैं। It is smaller than a tablet, ये टैबलेट से तो छोटा होता है, but it can perform all those jobs which we can do on a computer. लेकिन जो स्मार्टफोन है ना, वो एकदम computer की तरह से ही काम करता है। और हम लोग computer पे जितने भी काम कर सकते हैं उतने सारे काम हम लोग कैसे कर सकते हैं?
अपने स्मार्टफोन से भी कर सकते हैं। फीचर्स मतलब क्या होता है? फीचर्स मीन्स प्रॉपर्टीज़, विशेषताएं। ओके, ये वर्ड भी हम लोगों को लर्न करना है, इसलिए मैंने स्पेशली यहाँ पे लिखा हुआ है ये वर्ड्स। ओके, यानी कि हम लोगों ने अभी तक क्या क्या लर्न किया? फोर पार्ट्स। कौन कौन से? सबसे पहले हम लोगों ने पढ़ा था D for desktop, then L for laptop, then T for tablet PC and then S for smartphones. तो हम लोग कितने टाइप्स ऑफ computers लर्न कर लिए? Four types, desktop, laptop, tablet PC and smartphones. Come to the next. Next is your PDA device. PDA stands for personal digital assistant. ये एक डिवाइस होता है, ये भी फ़ोन की तरह से ही होता है, बस इसमें एक एक्स्ट्रा थंब टच बटन होता है, एकदम आपके फ़ोन के जैसा होता है, एकदम सिमिलर फ़ोन के जैसा होता है। और ये जो टच पेन है जिससे मैं लिखता हूँ, ऐसा ही टच पेन होता है। इससे आप टच पेन से इस स्क्रीन पे टच करके भी लिखते हैं। Okay, so PDA is for, आपको इसमें क्या करना है, सिर्फ पीडीए का फुल फॉर्म लर्न करना है, personal digital assistant, personal digital assistant. Okay, इससे हम लोग बहुत सारे काम कर सकते हैं, computer से के सारे ही काम कर सकते हैं, इससे हम लोग फ़ोन भी कर सकते हैं। Okay, so PDA, that is it. ये सारे computers के टाइप्स हो गए आप लोगों को। यानी कि अब आप लोगों को लर्न कैसे करना है मैं बताता हूँ। आपसे अगर कोई भी क्वेश्चन पूछता है कि कितने टाइप्स के computers होते हैं, तो आप लोग बोलेंगे फाइव टाइप्स। ओके, कौन कौन से? मैं सिर्फ इनिशियल्स लिखता हूँ। Desktop, D for desktop, L for laptops, and then T for tablet PCs, and then S for smartphones, and then PDA. PDA, PDA is for personal digital assistant. Okay, personal digital assistant, PDA. तो कितने टाइप्स हुए? Five types. First is desktop, second is laptop, third is tablet PC, fourth is smartphones and fifth is PDA. ये फाइव नेम्स आपको लर्न करने हैं। Computer किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है? तो input, processing and output principle पे वर्क करता है। ओके, कितने टाइप्स होते हैं? Five types, desktop, laptop, tablet PC, smartphones and PDA, personal digital assistant. Done. हम लोग पीडीए के बारे में सिर्फ यही लर्न करते हैं कि PDA is like mobile phones, वो computer के सारे वर्क करता है और इसका नाम होता है, पूरा नाम होता है पर्सनल डिजिटल असिस्टेंट। डेस्कटॉप का दूसरा नाम क्या होता है एंड लैपटॉप का दूसरा नाम क्या होता है? ओके, ये भी आपको लर्न करना है। फिर हम लोगों को लर्न ये भी करना था कि computer हमारी कैसे मदद करता है। Computer is a machine, computer can add up, computer can sums, computer can do mathematics, computer can do art, computer can be used as a writing tool. आप उस पर कहानियाँ लिख सकते हैं। Computer can be used as a drawing tool as well. आप उस पर ड्राइंग्स कर सकते हैं, पेंटिंग्स कर सकते हैं, आप उससे मैथ्स के प्रॉब्लम्स कर सकते हैं, आप उस पर अपने हिसाब लिख सकते हैं, आप उस पर फ़ोटो एडिटिंग कर सकते हैं एंड वेरियस टाइप्स। ओके, तो ये जो हम लोगों ने लर्न किया है computer के वर्क क्या है, कितने टाइप्स के computer होते हैं और computer के प्रिंसिपल्स क्या होते हैं, इतना लर्न करना is so much sufficient, it's much more than sufficient in fact. So आप लोगों को ये करना है। फिर आज आप लोगों को जो भी वर्कआउट दिया जा रहा है वो सारे एक्सरसाइजेस भी आपको करने हैं। Okay, so that is it for today. Bye bye, have a nice day.